बुलंदशहर में सीएए एनआरसी के विरोध में हुई हिंसा के दौरान लूटी गई सरकारी एंटी राइट गन को बुलंदशहर स्वाट टीम ने सिकंदराबाद कोतवाली क्षेत्र स्थित एक मोहल्ले से गन को बरामद किया है। पुलिस ने मौके से दानिश नाम के युवक को गन लूटने के आरोप में गिरफ्तार भी कर लिया है। आपको बताते चले कि 20 दिसंबर को नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में बुलंदशहर के ऊपर कोर्ट इलाके में हिंसा हुई थी। इस दौरान उपद्रवियों ने एसएचओ की गाड़ी में आग भी लगाई थी और गाड़ी में रखी एंटी राइट गन को लेकर उपद्रवी लेकर फरार हो गए थे, जिसके बाद पुलिस कड़ी मशक्कत के बाद गन को बरामद करते हुए एक युवक को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। बुलंदशहर से जिला संवाददाता मुकेश कुमार की रिपोर्ट।
बुलंदशहर में 20 दिसंबर को एक हिंसा हुई थी, वहाँ से एक एंटी गन गायब हुई थी, क्या हुआ सर उसका?
ये 20 दिसंबर को थाना कोतवाली नगर बुलंदशहर में एक सीएए के विरोध में जमावड़ा इकट्ठा हुआ था। बाद में हिंसात्मक गतिविधि पे आमादा हो गया था। उसमें पुलिस की एक गाड़ी जला दी गई थी और उसी गाड़ी में एक एंटी राइट गन पड़ी हुई थी, जिसको अपराधियों ने लूट लिया था। लगातार हम लोग प्रयास कर रहे थे, तमाम सीसीटीवी कैमरों की मदद से शिनाख्त का प्रयास किया गया, अन्य स्रोतों से भी हम सूचनाएं संकलित की गई और बीती रात सिकंदराबाद थाना क्षेत्र में दानिश पुत्र रईस है, उसके कब्जे से वो एंटी राइट गन बरामद की गई।
क्या सर आरोपी भी पकड़ लिया है क्या?
हाँ, आरोपी पकड़ लिया गया है और उसको नियमानुसार जेल भेजा जा रहा है और उसके विरुद्ध जो अधिकतम कार्रवाई हो सकती है वो हम सुनिश्चित कराएंगे।
Thank you sir.
जिला बुलंदशहर के सीएए और एनआरसी के विरोध को लेकर जिला बुलंदशहर में ऊपर कोर्ट पर हुई थी हिंसा। हिंसा में एसएचओ कोतवाली बुलंदशहर के एसएचओ की गाड़ी को भी जला दिया गया था उपद्रवियों द्वारा। उपद्रवियों द्वारा एक सरकारी गन को भी गुम कर लिया गया था। अब पुलिस की कड़ी मशक्कत के बाद सिकंदराबाद कोतवाली पुलिस ने व स्वाट टीम पुलिस ने बुलंदशहर की ने एक आरोपी को व सरकारी गन को भी बरामद किया है। अब पुलिस की इस बड़ी कामयाबी को लेकर कप्तान के आदेश पर निम्न धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और आरोपी को कोर्ट में पेश किया गया है। कैमरामैन विकास त्यागी के साथ मुकेश कुमार, समाचार एक्सप्रेस न्यूज।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.